नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों केशे हैं आप शबी उम्मीद करते हैं कि वगवान भुलेनाद के शिर्बाश शी आप शबी बहुत ये अच्छे होंगी अपने जिवनकाल में शुहस्त होंगी दोसों हम आप शबी को बता दे कि आज शाम शीए आप शबी के जिवनकाल में होने वाले हैं बहुती बड़े अदुपत चमतकार जिहां दोसों और ये चमतकार होने शी कोई भी इंसान रोक नहीं शकता दोस्टों आप इन्हें खुद ही रोक शकते हैं तो दोस्टों इसलिए आज के इस वीडियो को आप भूल कर भी मिशना करें अगर आप चाहते हैं कि वगवान भूलिनात का यह चमतकार आपके आखों के शामनी हो हैं आज के इस वीडियो को ध्यान शी दिखेगा दोस्टों यकीन मानिए इस वीडियो में हम आपको वहाद जानकारी देने वाले हैं जहें जानकर आप शिभी के होश उड़ जाएंगे रोंगटे खड़े घर जाएंगे गिस विडियो में हम आपको कुछ यह से सच्छाई बताएंगे जिनसे बगवान भुलिनात आप शे प्रशन नहीं होते जिनसे बगवान भुलिनात आप शे नाराज फिराते हैं जी हाँ दोस्तों और यह शमी बगवान भुलिनात आप शुबी की जुनकाल में बड़े ही चमतकार करने वाले हैं तो दोस्तों इनके पीछे क्या परदान करने वाले हैं तो दोस्तों आज का यह वीडियो का कन-कन आपशिवी के लिए बहुत ज़्यादा महत्पुन शाबित होने वाले हैं आपकी जुनकाल के शबशे बड़े महत्पुन फैसले होने वाले हैं तो दोस्तों वीडियो को हम इतना ही निवेदन करेंगे कि सचे मं सच्चे हिर्दे भाव शीव रहर महादेव जरूर लिखेगा दोसों वह गवान भोलाद् श्यप शंकरी लाइग Johny मषरवाद, आप श्विक को प्राप्त होगा जी अनकाल की आर्टिक तंग्यां आप श्यपी के श्माप्त हो जाएंगी जोह दोस्टों इस कल्योग में हर एक इंशान को कर्म को शिवकार करना चाहिए दोस्टों बहुत शारीशी लोग होते हैं जो यह बात नहींजानते हैं तो उनसे अनजान हो जाते हैं कि कर्म से कुछ नहीं होता हम जो करते हैं उनका विप्रित होता है हम अच्छा करते हैं तो हमारा बुरा ही होता है लेकिन उन्हें शबर नहीं रहता कि आकिर हमारे कर्मों का फल कव मिलने वाले हैं जी हाँ दोस्तुं तो कहने का पात्परिया है कि कर्म से युड़ा ऐह ज्यान आप शुब की जुनकाल में बहुत बड़ा एक मंत्र होने वाले हैं कल्यूग में जीवन जेने का शबसे बड़ा मंत्र शफलता की चावी कहें तो दोस्तों वहाँ आपका कर्म है अगर आपका कर्म बहुत ही ज्यादा फिर शुद और शंपन है तो दोस्तों एकिन माने आपको कोई भी चिंता करने के आवशकता नहीं है आप इश्वर के शमीप की आख ने पेड़ पर फल देखा तो वहते कि मन में लाल स सजा आगी आउंक तो फल तोड़ नहीं शक्ति इसलिए प्यार गए पेड़ के पाश फल तोड़ने इसलिए हाथों ने फल तोड़े और मुह ने फल खाए और वो फल गए पेट में आप देखिए जिसने देखा वो गया नहीं जो गया उसने तोड़ा नहीं जिसने तोड़ा उसने खाया नहीं जिसने खाया उसने रखा नहीं क्योंकि वो पेट में चला गया और जब माली ने देखा तो डंडे पीट पर जिसकी कोई गलती नहीं थी लेकिन जब डंडे पड़े पीट पर तो आशु निकल गए आखों में क्योंकि शब से पहले फल देखा था आखों नहीं जी हां दोस्तों तो कर्म का शिधान बस यहीं है कि आप जो करेंगे जैसा करेंगे वेशा ही आपको प्राप्त हो आप आज यहीं अपने दिमाक्षी निकाल देजिए जी आँ दोस्तों तो दोस्तों आज का यह प्रमग्यान अगर आपको शमझ में आई हो इनमें शच्चा ही लगी हो तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा श्र लाइक जरूर ही कीज़ेगा और दोस्तों इनके लिए कमें आपको नहीं करना है दोस्तों बहुत ही गहरी जानकारी के बारे में आगेम बात करने वाले हैं तो दोस्तों वीडियो को बिल्कुल ही दिल धाम कर अंतर तक दिखिएगा तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों सबसे पहले आपको बता दे कि इंसान अपने जूनकाल में शुकी रहने के लिए क्या नहीं करता अपने जुनकाल के हरेक वहा कारे करता है जो इंशान कर सकता है पर दोस्तों आप भी अपने जुनकाल में पिछले कईश में से बहुत ही जादा मेहनत कर रहे हैं जिनका प्रिणाम भी आपको मिल रहा है लेकिन दोस्तों बहुत शारे शेकारे हैं जो आपके संपन नहीं हुए है जी हाँ दोस्तों और दोस्तों उन्में आप महाई सोते हैं कभी कभी इश्वर से नाराज हो जाते हैं लेकिन दोस्तों हम आप शुबी को यह बात पताना चाहेंगे कि जितना आपको इश्वर ने दिया है वे आपके लिए काफी है पर शरत एक आपको उसकी मोल को समझना है जिया दोस्तों अगर आप इश्वर के दिये इस मोल को समझ जाएंगे तो दोस्तों यकीन मानिए लेकिन दोस्तों साथी शाथ आप शुबी के जुनकाल में अब शुबी नाम का शुबियोग का निरमान हुआ है जिन के कारण से दोस्तों आप शिव की जुनकाल में बलके शाथ साथ अब आपको इश्वर का एशा शमर्थन मिलेगा कि दोस्तों आपके शारे रास्ते खोलेंगे जिया हम दोस्तों पहले भगवान शनिदेब करम के देवता आपको बहुत शारी रास्ते दिखाए हैं जिनमें दोस्तों आपने कारे की हैं बहुत शारी लोगों ने पेशे इनिवेश्ट किये हैं, बहुत शारी लोगों ने नया कार शुरू किया है, लेकिन दोस्तों अब आपको बता दे, कैसे उस कारी को बढ़ा शुकते हैं, कैसे आप अपने कारियों में शफलता प्राप्त कर सकते हैं, कैसे आप जो कारी कर रहे हैं उनिंगपनी लाप केशे पराप्त कर्शकते ही दोस्म अब आपका हुआ दोर आया है क्योंकि शिव नाम का श्युवयूकर अब आप शिविके रौदाशी में परिवेश करने करने वाले हैं बहुत शार। अच्छी सोच आपसे ही म मस्तिक्न प्रिश्वर उन्हीं के जिवनकाल में प्रिशन नहीं होते हैं। प्रिश्वर के जिवनकाल में प्रिशन नहीं है। प्रिश्वर के जिवनकाल में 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 प्रिश्वर के जिवनकाल म अपने जुन्काल में कुछ बातों कह ध्यान राकना है दोस्व शरपर्थम् यह बात है कि कभी भी आज शू है अपने जुन्काल में अपने मुख्य आपको ईयशी सब्दों का परियोग नहीं करना है जो कि दोसे आपके हिद के लिए न hypnot यहां दोस्तों जो कारे आप कर रहे हैं वा कारे भी ध्वस्त हो जाता है और दोस्तों जिन चित्रों में आपने पेशा इन्विश्ट किया है दोस्तों उनमें आपको घाटा लग जाता है तो दोस्तों अब से आपको अपने जुनकाल में इसे सब्दों का बश परियोग नहीं करना है जोकि दुसरों को ुचल दे दुसरों को घाथ पोंचाई जहां दोस्वन अपने शे बढ़ों का अब आपको शम्मान करना है दोस्वन इश्जे शम्मान नहीं जिसे आज की दौर पर लोग करते लेकिन दोस्तुऊ हम आकशिवी को बता दे कि हम कुछ भी सोच ले इशुर हमारे उपर एक ही चुझ सोचते हैं वह है हमारा भाव वहाव शहिARE कर्म परकड़ होता है और दोस्त वही कर्म शातिशा दोस्तों आपको बदा दी कि कभी भी अपने जुनकाल में आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है जैसे कि दोस्तों अगर आप पेशा खर्च कर रहे हैं तो दोस्तों इस बात का ध्यान रखें कि या पेशा खर्च करना जरूरी है या फिर नहीं दोस्तों बिना या फिर लपरवाही शेकार करना दोस्तों इनसे माता लक्षमी प्रशनन नहीं होती इनसे माता लक्षमी रुष्ट हो जाती है जिनसे दोस्तों आर्तिक तंग्यां गिरने लगती है छन छन में पेशे की कर्ज बढ़ने लगती है जिहां दोसों, और कर्ज से व्यक्ती का जेवन फिर शेए उस इँक गड़े में चला जाता है जहांसे व्यक्ती को लगता है कि अब हम कभी भी उपर जा नहीं शकते जी हाँ दोस्तों तो शोष शमचकर ही अब आपको पेशे का खर्च करना है पेशे को कहीं भी लगाना है जी हाँ दोस्तों अगर आप इन दो बातों का ध्यान रखते हैं तो दोस्तों आपके जुनकाल में एकीन मानिये इश्वर का हमेशा अशिर्बात प्राप्त होगा बग यिशुवर से जुड़ना है, इुशुवर का शात रहना है, इशुवर से हमेशा फ्रातना करना है, कि है इशुवर हमी शमा कीजिए आप जीनें भी मानते हैं, जिस भी दिवता को मानते citizens Lord. का नाम लेकर अपने आखों के जो पलक है, उन्हें बंध करके अपने मन शे इश्वर्शी बात करना है, जिहां दोसों, और अगर आप चाहिए, तो दोसों दिन में कभी भी बात कर सकते हैं, तो दोसों, शुवा के 3-5 बजे का जुशमें है, दोसों, इन से आपका मन इश्व इश्वर सी शिदा जुड़ जाता है जी है दोस्तो वह श्र में आपकी मन की ध्वनी इश्वर के पास जाती है तो दोस्तों सुभा के तीन से पांच बजे के बीद ऊठकर आपको इशकरिया को करना है। ट्यार से अध्यान में लगना है इश्वर काश्मरन करना इशान को जागरत करना है आपको अपने जुनकाल में अपने गलतियों को श्युकार करने में यहां दोस्तों ईशुर्षी हमेशा अपने गलतियों को शुकार करने के बाद कहें कि हैशुर्ष अब हमें आगे चलने की रास्ता देजे हम आपमें खुद को शमध्पित करते हैं हमारी जुनकाल की जो भी गलतियां है आप उन्हें अबोट समझ कर शमा कर देजी हे प्रभू दोस्वों इनका आपको जो है अध्यन करना है यह प्रात्ना करना है शादिशा दोस्वों आपको बता दें कि कुछ उपाय आपको करना है जैसे कि दोस्वों माता लक्ष्मी को मजबुत करने के लिए आपको शुक्रवार की दिन गाहित्री मंत्र का पाठ करना है माता लक्षमी का हार्ती करना है और दोस्तों ध्यान रखें कि जब भी आप हार्ती करते हैं दोस्तों जब भी आप उनमें कुछ भी भोग लगाते हैं दोस्तों उनका वित्रन आपको पूरे परिवार के शात करना है और जो भी लोग आपके शामने दिखें उन्हें भी आप को जो भी धनलाब में दिखतेंस आ रही है उन में फिर सी आपका धन लाप होना शुरू हो जाएगा काले मिर्श के पांच दाने अपने शिर पर्फ ये शाद भार घुमाकर चार दाने को चार दिशाओं में फंक दे तथा पांचवे दाने को आकास की और अकाश की और उचाल दें दोसों यह उपाई करनेशी अचानक शे धनलाप होगा और वेकुंड में बेठे हरीश्वर का आपको आशिरवात प्राप्त होगा शातिशाद दोसों पीपल के पत्ते पर राम लिख कर तथा उस पर कोई मिशान रख कर हनमान मंदिरी में चढ़ दोसों इश्य अवश्य धनलाप होगा शातिशाद महाबली हनमान जी भी आपशे प्रेशन होंगी शनिवार के दिन पीपल का एक अखंडित पत्ता तोड लाएं फिर उसे गंगा जल से धोकर उसके उपर हल्दी तथा दही के घोल से अपने दाएं हाथ से अनामिका उंगल द्वारा एक वर्ग के भीतर हिंग अंकित करें तस पत्चात धूप दीप दिखागर या पत्ता मोड कर अपने बटुए में रख लें दोसों फिर देखें आपकी जुनकाल में कभी भी पेशों की कमी नहीं रहेगी दोसों इनसे पेशा खिसता आपशिवी के जुनकाल में जिन से मानव के जुनकाल में धन का आना बहुत ही तेज हो जाता है दोसों इनसे आपके जुनकाल में जो भी गलती है उन गलतियों को आप शामने शिदेख पाएंगी और केश्वी आपको अपने जुनकाल में अच्छा कराबर करना है अपने कारियों को केश्वी जदार न नहीं होना चाहिए इश्वर के प्रती शद्भाव होना चाहिए दोसों जो भी आप उपाई करते हैं पूरे दिल से किजीगा जिया दोसों यह नहीं कि हम कह रहे हैं तो आप कर रहे हैं दोसों उनमें आपकी सची श्रधा होनी चाहिए आपका विश्वास होना चाहिए जिया वो भी आपके अर्थिक तंग्या है जो भी आपके जुनकाल में दुख दर्द शमश्चाय चल रहे हैं दोस्तों निस्सिती आपको उन सभी से मुक्ति मिल जाएगा और जुनकाल में आपके एक नए जीवन की शुरुआत होगी जी हाँ दोस्तों तो दोस्तों उमीद करते है कि आज कर यहाँ वीडियो आप शिवी को प्रशन आया है प्रशन आये तो दोस्तों लाइक किजिएगा शादी दोस्तों और एशी महत्पुन जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर नाम दिल्कुल मज़िमात बोलिए धन्यवाद आप शिवी का दिन शुब रहे झाल प्रशन आये